नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कभी ओशो की पर्सनल सेक्रेटरी रही मां आनंद शीला पर बॉलीवुड में दो बायोपिक अनाउंस हुई थी, जहां एक में प्रियंका चोपड़ा तो वहीं दूसरी में Alia Bhatt lead role play करने वाली थी। हालांकि ये दोनों ही प्रोजेक्ट्स कभी शुरू नहीं हो पाए, पर शीला की इच्छा थी उनका किरदार आलिया भट्ट ही निभाए। एक इंटरव्यू में मां आनंद शीला ने इस बारे में बात की। शीला ने कहा, बायोपिक बनाने से पहले प्रियंका ने मुझसे परमिशन नहीं ली थी, डायरेक्टर ने भी मुझसे बात नहीं की थी। मुझे इस बारे में जर्नलिस्ट से पता चला था। हालांकि मेरी बायोपिक के लिए मेरी पसंद आलिया भट्ट थी, क्योंकि जब मैं यंग थी तब उनके जैसी ही लगती थी। इसके पहले एक और इंटरव्यू में शीला ने बताया था कि उन्होंने अपने ऊपर बन रहे एक प्रोजेक्ट को रोकने के लिए प्रियंका चोपड़ा को एक मेल लिखा है। मैंने उनसे कहा था कि मैंने आपको अपने ऊपर फिल्म करने की परमिशन नहीं दी है, क्योंकि मैंने आपको चूज नहीं किया है। डायरेक्टर शकुन बत्रा 2021 में आलिया भट्ट को लेकर मां आनंद शीला पर बेस्ट सीरीज बनाने जा रहे थे, पर उन्होंने फिल्म गहराइयां के चलते इसे टाल दिया था। वहीं प्रियंका को लेकर अमेरिकी डायरेक्टर बैरी लेविसन शीला पर बेस्ट एक प्रोजेक्ट पर काम करने वाले थे। हालांकि बाद में बत्रा ने सर्चिंग फॉर शीला नाम की एक डॉक्यूमेंट्री प्रोड्यूस की थी। ये कुछ सालों पहले हुई शीला की इंडियन विजिट पर बेस्ट थी। इसके एक सेगमेंट में करण जौहर ने मां शीला का इंटरव्यू भी किया था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।